Hey guys welcome to my youtube channel और यह API की series का तीसरा part है जिसमें हम सिखेंगे कि data को update कैसे करना है अभी तक अगर तुम मेरी playlist देखते आरो API बादी तो हमने अभी तक API का use करके database में data create कैसे करना है वो हमने देखा है and then read कैसे करना है वो हमने देखा है then अब हम देखेंगे कि update कैसे करना है तो अगर तुम यह सोच रहो कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं तुम नहीं पता कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं right तो तुम पिछले दो वीडियो को जा कर देखो तो तुम अच्छे समाज में आगा कि मैं पोस्टमें क्या होता है and all the things I am gonna do this in this video okay so जो लोग देख चुके है उ अपडेट.php है अब इसमें हम बेसिकली क्या करेंगे हम यहां पर अपडेट करेंगे API के तुरू अब वह हम कैसे करेंगे चलो देखते हैं देखो हम यहां पर क्रेट.php जाते हैं सब कुछ कुछ कॉपी करते हैं and then update.php पर आपर पेस्ट कर देखते हैं ठीक है अब हम द अब बेसिकली क्या करना मुझे यहां पर मुझे यहां पर यूजर जो डेटा देगा उसके according यहां पर चीजों को अपडेट करना है अब सबसे पहली बात हम वैलिडेशन के बारा हम बात करें तुम देख सकते हम पर अलड़ेडी वैलिडेशन लगा हुए कि अगर को एडिट करना चाहते हैं तो हमें यह कंडिशन इस तरीके से नहीं चेक करने राइट हम यह तो चेक करेंगे कि डेटा में डिसकाउंट आया है कि नहीं पर यह जो एरर शो करवा रहा है यह यहां पर कुछ हो करेंगे तो चलो हम देख लेता हम चीज कैसे करेंगे ओके तो मैं यहां पर एक और condition बना रहा रहता हूं सिबसे पहले टो हम आप यूजर हभर to provide के रहम क्या करेंगे कि यूजर जो है ओसे जर झिभी रहा है किने कर रहा है तो मैं यहां पर दो डॉलर डेटा है उसके अंदर अगर ID है ID जो है वो है अगर तो यह चीज चले और नहीं है तो else वाली चीज चले अगर ID उसमें नहीं है मतलब अगर ID नहीं है blank है जो null होता है वो as a false treat होता है तो मैं यहां से इसको copy करता हूँ अगर नहीं है तो यह error show करें कि user ID is user ID is not given user ID is not given और बाकी चीज़े सेम काम करेंगी तो मैं क्या करता हूँ अगर user ID is given नहीं है तो इन सब चीज़ों को चलाने कोई मतलब भी नहीं है तो मैं इन सब चीज़ों को यहां से copy करता हूँ यहां तक spirit को यहां से copy कर लेते हैं copy करने के बाद कट करते हैं और इसको मैं इसके अंदर paste कर देता हूँ ठीक है तो अगर ID provided है तो यह चीज़े चले और नहीं तो यह एरश हो ओके तो हमने इतना कर लिया अब देखो सबसे पहली बात यूजर जो है जरूने की सभी तरह की चीज़ों को अपडेट करना चाहें मतलब हमें आप चेक कर रहें कि अगर discount blank है else if यह blank है तो सबसे पहले तो हमें इसको else if से अटाके normal if condition करना है क्योंकि else if में क्या है कि अगर उपर वाली false है तो नीचे की चीज़े नहीं चलेगी बट हमें सभी को चेक करना है that's why हम इसको separate if में डाल रहें right तो यहाँ पर मैं सबको इफ में डाल लिया मैंने अब ठीक है अब देखो अब हमें क्या करना हमने चेक करना हमने डिसकाउंट अगब blank है तो यह हो यह हम बसीदी अब क्या करना है मान लो जो यूजर है वो यू यहाँ पर करने तो चलो हम देख लेते हो कैसे करेंगे ठीक है मैं इसको save कर लेता हूं तो अगर यहाँ पर सबसे परले तो हम get करते हैं इस user id का data तो मैं आप एक क्वेरी बनाता हूं query to is equal to select all from products where id is equal to dollar data id right मैं इसको यहाँ पर concentrate कर देता हूं okay ठीक है तो हमने यहाँ पर कर लिया अब हमने dollar data id को quotation mark में क्यों नहीं डाला है क्योंकि हम as a integer उसे treat करें तो यहाँ पर मैंने query बना ली अपनी right तो अब मैं इसको run कराऊंगा मैं यहाँ पर बना जता हूं run to जिसमें मैं mysql function को call कर ल okay then यहाँ पर मैं प्रोड़क्ट और इसके अंदर मैं store करा लेता हूं mysql i fetch asok ठीक है asok कहरे मैं चाहता हूं fetch करें और यहाँ पर मैं पास करा लेता हूं run to अब क्योंकि वह एक है मतलब id तो सबकी unique होते है तो एक id से एक ही record होगा तो यहाँ पर product में जो है वह एक ही element store र लेता हूं and save करने के बाद हम क्या करते है यहाँ पर चक करेंगे कि अगर dollar data discount जो है वह blank है तो क्या हो तो यहाँ पर dollar data हम यहाँ पर क्या करेंगे हम यहाँ पर सबसे पहले variables बना लेता है हम directly ताकि हम हर जगह ना लेकिन अपर हम यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर पेस्ट करते हैं और अब इसको हम नेम देता है हम प्रोडक्ट, प्राइज product, प्राइज हम एक और फिर से यहाँ पर पेस्ट करते हैं और इसको नेम देता है इस्टोड देता है है और रेकिन यहाँ पर सुेट है अ इसको हम नाम दीते हैं डिस्काउंट डिसकाउंट ओके तो हमने यहां से गेट करवा लिया है और बाइडिफॉल्ट इनके अंदर जो इनकी डेटाबेस की ओरिजिनल डेटा है वो श्टोर रहेगी राइट अब हम यहां पर क्या करेंगे अगर यूजर ने डेटा प्रोवाइड कर रखा है तो यह नल नहीं होगा डॉलर डिसकाउंट की वैलू जो है वो डॉलर डेटा माइनस डॉलर डिसकाउंट से अपडेट करता हूँ राइट मैं यहां पर सेव करता हूँ सेम चीज मैं इन सब के लिए करता हूँ मैं इसको यहां से इठाता हूँ और यहां पर डॉलर प्रोड़क्ट नेम की वैलू जो है वो मैं डॉलर डेटा डॉलर प्रोड़क्ट अंडर्सकोर नेम से रिप्लेस कर दूँगा ओके सेम चीज मैं को इसके लिए भी करनी है मैं यहां पर भी नॉलर डॉलर ब्रोड़क्ट प्राइस की जो वैल्ल Ark मैं डॉलर डेटा डॉलर प्रोड़क्टinda कशिए हैं मैं फिए और ग Cheers कर रहा हुए जो अबजेक्ट के जो मेंबर्स होता है उनके आगे हम डॉलर साइन नहीं लगाते हैं, okay, so product price, okay and same चीज हमें stock के लिए भी करने न, dollar stock is equal to dollar data stock, okay, तो मेरे ख्याल से, तो यहां पर जितनी भी चीज़े थी हो, सारी वैसे ही work कर रही है, जैसे हम चाहते थे, तो मेरे ख्याल से हमने यहां पर काफी हद तक चीजों को cover कर लिया है, okay, अब हमें बस एक query रन करवानी है, right, तो मैं यहां पर देख लेता हूं, इसका block इतना है, कि हम यहां पर else की जरूत नहीं है, मैं इसको यहां से remove कर देता हूं, okay, और मैं इन सब को comment कर देता हूं, अभी कुछ देर के लिए, ताकि मैं data देख सकूं कि आखिर, हो क्या रहा है यहां पर, right, okay, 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 मैं पहले check कर लेता हूं, किस तरह रहेगा error तो नहीं आ रहा, मैं यहा पर dollar, मैं सब को eco कर वा लेता हूं, eco, dollar, product name, right, और साथ मैं BR tag लगा देता हूं, eco, product, price, okay, copy, eco, stock, record discount, and save कर दिया, ठीक है, अब मैं देखता हूं, यहां पर request भेज के, कि आखिर क्या है, तो अगर मैं इसको normally खोलू, ऐसे, update.php browser में, तो यह लिखेगा, id is not given, because user id गीवन नहीं है, right, तो हम यहां से इसको copy करते हैं, and postman पर जाते हैं, postman पर जाके, हम यहां पर request भेजते हैं, यहां पर हम इसको put request की तरह भेजते हैं, हम यह body पर आते हैं, नीज़े करना पड़े का लिए यहां प्रोडली याँ मैं अंधनन पर लेक्वेत्प जेशुन सेलेक्ट लुक्त सिरल्छ पारें शूम यूजरायडिर एसका पास केरपे अं किलाई orphan ने यूजर साथlando किरेफिष भराई हैं और ने इंटमि पो जरी देखो यूज़र है सबसे पहले मैसेज चेंज कर लेते काम करते हैं क्योंकि यूजर तो है नहीं ना प्रोड़क्ट है तो अगर आइडी गीवन नहीं है तो हमें क्या शो करवाना है हमें शो करवाना है प्रोड़क्ट आइडी गोट लिए और के फिर्लिट यहां यहां पे आपे यह पर पोश्ट मेंगे पर अब यहां पर हम रिक्वेश्ट मेंच कर साथ है और ha kai हम यहां पर आइड बहेज़के की है हम रह एक दरोम यहां पर आपडेट करवानी चाहते हैं जाता है नेम प्रोडक्त नेम अप्डेट् करवान चाहते है उक्याय lot he would हम अप्डेक हान चाहते हैं eta इपल का एप्ल smart watch इस ओके अपने यहां पीसे बना लेंता हैं हम सेंड करके देखते request्त है मैं तुम देख सकता हौत हें यहां पर request send किया है और हमें यहां पर return में क्या मिला हम देख लेते हैं हम यहां पर apple smart watch विला अब बाकी जो भी इनका data है वह वही है जो by default database में already stored है right apple smart watch 12,000 and 15 रुपे discount okay हमने यहां पर stock को print नहीं करवाई गया okay okay यहां पर इसलिए नहीं मिलना क्योंकि इसकी value blank होगे क्यों क्योंकि हमने यहां पर sign नहीं चेंज करना right मैं save करता है इसको and then यहां पर postman में आते हैं postman में आनक बाद वाद वापर request भेजते हैं तो तो आप देख सकते हैं आपर apple smart watch BR 12,000 BR stock सब कुछ हमें मिले ठीक है तो जो चीज हमने update के लिए वो चेंज होगे और बागी सारा data पुराना वाली है तो perfectly इतना तो काम कर रहा है right अब हम इसको basically simple query में चलाएंगे और बागी चीज़े अपना फोजाएंगे चलो हम उस चीज को भी कर लेते हैं हमें यहाँ पर update की क्योरी चलानी है okay मैं यहाँ पर आता हूँ मैं यहाँ पर करता हूँ update products set product underscore name is equal to actually इसको हम ऐसे ना करके थोड़े तरीके से करते हैं ताकि थोड़े और और नाइज लगे हम अब query को नीचे करेंगे query is equal to अब इसके आगे क्योंकि हमने यहाँ पर extra space दे तो अब यहाँ पर हम यूज करेंगे ऐसे कुछ product underscore name is equal to dollar product underscore name ठीक है यहाँ पर एक कॉमा लगा देंगे और यहीं पर इसको कॉपी कर लेते हैं पेस्ट कर देते हैं चार बार और फिर इनकी values को change कर देते हैं हम यहाँ पर अब product price यहाँ पर भी price product name तो जो product name है यहाँ पर है stock जो stock है उसको भी हम change कर देते हैं stock जो discount है discount इसको भी हम यहाँ चेंज कर देते हैं discount ओके तो यहाँ पर हमने चेंज कर लिया अब product set product name प्रोड़क्स भी को अब यहाँ पर हम वेर कनिशन लागते हैं वेर आईडी जो है वह इक्वल है किसके dollar data आईडी के हम इसको फिर से बाहर कनकिनेट कर वालेते हैं तो जहां पर ID equal है जो यूजर ने ID प्रवाइड के उसके ठीक है हम यह लाइन को अटा रहता है क्योंकि इसकी हमें जरुवत नहीं है यहां पर ओके तो आप क्यारी रेंड कर दिया अगर रन हो गई तो हमें यहां पर लिखना है प्रोड़क्ट अपडेटेड राइट और अगर नहीं हुआ तो हम लिखना है प्रोड़क्ट नॉट अपडेटेड ओके मैं इसको सेव कर लेता हूं दैन अब हम इसको चेक कर लेते हैं मेरे ख्याल से वक करना चेस में कुछ गल्ती अभी तो नहीं लग रही हम चेक कर लेते एक बार पोस्ट अपडेटा रहा है फेल्ड प्रोडुट नॉट अपडेटेड ओके एक्यूंअल हम देख लेते हैं यहां प अपडेट में जाता है सबसे पहला तो हम इसको इसको प्रिंट कर रहे हैं को कर बार मैं इसको यहां से अटा लेता हूं हम इसकी ज़रूरत नहीं है च्छिएव क तो तुम यहाँ देखोगे यहाँ पर हमार जो प्रोड़क्ट ने में वह यहाँ पर अपडेट हो चुका है तुम सब कुछ प्रवाइड कि निए अब हम चलो इसका प्रिफ्रेश करता हूं प्रोड़क्ट प्राइज और दिस्काउंट चेंज करके देखते हैं ठीक है तो चलो हम यहाँ पे आपे आप पोश्ट मैं पर एक हमें पर पॉट्ट में में अपड़ नहीं करना है हमें जो id2 है, उसका अप्डेट करना है, हमें सबसे पहले उसका प्रोडक्ट प्राइज अपडेट करना है, मैं यहाँ पिर्दॉक्ड प्राइज देता हूं, कितना लिखना है मैं यहाँ पे 80,000 करना चाहता हूं और मैं इसका discount बढ़ाना चाहता हूँ तो मैं आप यहां पर discount मैं लिख देता हूँ और discount मैं लिख देता हूँ यहां पर 20% राइट आप यहां पर देख सकता हूँ पहले तो मगर मैं तुम्हें database दिखा हूँ कि यहां पर जो इसका discount 15% प्राइज हो 12,000 अब मैं यहां से request भेजत करके देखते हैं क्या product update हो चुका है मैं यहां पर आके refresh किया मैंने और तुम देख सकते हो प्राइस जो है वह 80,000 सेट हो चुकी और discount 20% हो तो perfectly work कर रहा है तो इसी के साथ हमने update भी कैसे करते हैं API का यूज करके वह सीख लिए I hope तुम्हें समाझ आया होगा I hope कि मेरी language मेरा पढ़ाने का तरीका है तुम्हें समाझ आ रहा होगा अगर तुम्हें कोई भी डाउट है तो नीचे comment कर सकते हो या मुझे DM कर सकते हो मेरे Instagram ID पर जो कि description में mentioned है या तुम मुझे email कर सकते हो ठीक है झाल